नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Technical Comparison के इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम आ चुके हैं एक और नई खबर के साथ। रूस के राष्ट्रपति पुतिन का दावा, बन गई है कोरोना वैक्सीन। 11 अगस्त को रूस के राष्ट्रपति ने प्रेस रिलीज करके ऐलान किया है कि रूस ने कोरोना से लड़ने वाली पहली वैक्सीन बना ली है। Coronavirus महामारी से सारी दुनिया परेशान है, लेकिन एक और लड़ाई भी है जो सारी दुनिया लड़ रही है, वो है कोरोना वैक्सीन बनाने की होड़। वैक्सीन बनाने की इस रेस में सभी देश है, लेकिन रूस इसमें बाजी मारता नजर आ रहा है। इस वैक्सीन को मॉस्को के गामेलिया इंस्टीट्यूट ने तैयार किया है, जिसे रूस के स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंजूरी दी है। रूस ने इस वैक्सीन का रजिस्ट्रेशन भी कर लिया है। हम आपको बता दें कि इस वैक्सीन का नाम स्पुतनिक 5 रखा गया है, जो रूस के एक उपग्रह का भी नाम है। वैक्सीन के बनने के साथ साथ कई सवाल भी उठ रहे हैं। क्या अमेरिका से आगे निकल चुका है रूस? क्या चीन इस वैक्सीन को एक्सेप्ट करेगा? लेकिन जो नहीं कर पाए अमेरिका और चीन, वो कर दिखाया रूस ने। अब बन चुका है रूस इस दुनिया का नया सुपर बॉस। रूस का दावा है कि इस वैक्सीन से कोविड 19 के खिलाफ परमानेंट इम्यूनिटी विकसित होती है। रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने एक प्रेस रिलीज करते हुए बताया है कि उनकी बेटी को भी ये टीका लगाया जा चुका है। रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने बताया है कि जब उनकी बेटी को ये वैक्सीन दी गई तो पहले दिन उसे 104 डिग्री का बुखार हुआ था। बाद में यह गिरकर 98 डिग्री तक पहुंच गया था। जब उसे इस वैक्सीन का दूसरा डोज दिया गया तब भी तापमान में थोड़ा सा इजाफा हुआ था, लेकिन फिर से ये सामान्य हो गया। पुतिन ने आगे कहा कि अब वे ठीक है और अब उनके पास एंटीबॉडीज है, वे कोरोना से लड़ सकती है। पुतिन ने यह भी कहा कि अगर मैं कहूं कि मेरी बेटी प्रयोग का हिस्सा है तो ये गलत नहीं होगा। इसके बाद रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने उन सभी लोगों का शुक्रिया किया जिन्होंने इस वैक्सीन बनाने पर काम किया। लेकिन जिस तेजी से रूस ने इस वैक्सीन को बनाया है उस पर कई संस्था और वैज्ञानिकों ने सवाल भी खड़े किए हैं। उनके साथ साथ दुनिया के कई देश इस वैक्सीन का विरोध कर रहे हैं, जिसमें अमेरिका और चीन शामिल है। WHO ने भी इस पर मोहर नहीं लगाई है। फिलहाल हम यह आशा करते हैं कि रूस की यह वैक्सीन सबसे पहले वैक्सीन बनाने की अंतर्राष्ट्रीय होड़ का नतीजा ना हो और दुनिया के लिए राहत की खबर हो। फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।